Google Analytics दोस्तों इसका नाम आपने ज़रूर से सुना होगा। अगर आप Blogger या तो फिर WordPress यूज़ करते हैं तो आपको इसका इस्तेमाल ज़रूर से करना चाहिए, अपनी साइट के साथ इसको ज़रूर से कनेक्ट करना चाहिए। इसकी मदद से आप अपनी साइट पे आने वाले सभी ट्रैफिक को आप मॉनिटर कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि आपकी जो बाउंस रेट है वो कितना चल रहा है, साथ ही जो भी बंदा यहाँ पे आ रहा है वो सेशन ड्यूरेशन उसका कितना है, ठीक है। अब बाउंस रेट बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे मैटर करता है आपकी साइट को रैंक करवाने के लिए। तो यहाँ पर बहुत से वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे या Google Analytics को आपको अपनी साइट से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादातर वीडियो में आपको ये नहीं बताया गया किस तरीके से बाउंस रेट को आप चेक कर सकते हैं या तो फिर जो बाउंस रेट है उसको आप किस तरीके से आप एनेबल इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने भी एनालिटिक्स को पहले से अगर आपने कनेक्ट करके रखा और वहाँ पर अगर आप बाउंस रेट अगर आपको नहीं दिख रहा है तो ये आपका बहुत ही बड़ा लॉस है, क्योंकि अगर आपका बाउंस रेट बहुत ही ज़्यादा हाई चल रहा है तो आपकी जो वेबसाइट है या तो फिर आपको जो भी आर्टिकल आप लिख रहे हो वो वाला आर्टिकल कभी भी गूगल में रैंक नहीं करेगा, ठीक है। बाउंस रेट आपका सही होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और ये आप तभी आप सही कर पाओगे जब आपको पता चलेगा कि आपका बाउंस रेट कितना चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप Google Analytics को आप कनेक्ट करेंगे, साथ ही बाउंस रेट वाला जो यहाँ पे दिख रहा है वो किस तरह से आप एनेबल करेंगे। अगर आपने पहले से एनेबल करके रखा हो, अगर आपको यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है तब भी आप यहाँ पे किस तरीके से एनेबल करेंगे वो भी आपको पता चल जाएगा। इस वाले वीडियो को आप देख लीजिए। और अगर आपका बाउंस रेट बहुत ज़्यादा हाई चलता है तो उसको किस तरीके से कंट्रोल में लाते हैं उसका मैंने पहले से वीडियो बना के रखा हुआ, मेरी Blogger की प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आप जाके देख लीजिए, आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल में आना है। गूगल में आने के बाद यहाँ पर आपको Google Analytics लिख देना है। अब इस वाले पेज पे दोस्तों यहाँ पे देखिए ये वाला आपको मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो इसको हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना जो भी आईडी वहाँ पे देख लेना, ठीक है। अगर आपका किसी और आईडी से यहाँ पे लॉगिन है तो उसको आपको हटा के जिस भी आईडी पे आपका ब्लॉग या तो वेबसाइट बना हुआ है उस वाली वेबसाइट से आपको यहाँ पे लॉगिन होना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे उस वाली आईडी को आप लॉगिन कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे लॉगिन करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है स्टार्ट मेजरिंग, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको अपने अकाउंट डिटेल में अपना अकाउंट नाम मतलब कि यहाँ पर अपने वेबसाइट का नाम डाल देना है। इसके बाद यहाँ से आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और इन तीनों पे टिक कर देना है। फिर यहाँ से आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों ऊपर की तरफ देखिए फिर से आपको ऑप्शन मिलता है प्रॉपर्टी नेम। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी नेम में भी आपको अपनी वेबसाइट का नाम या तो फिर कुछ और नाम डालना चाहते हो तो नाम यहाँ पे डाल दीजिए। नाम डालने के बाद यहाँ से आपको नीचे आना है और टाइम जोन में आपको आपका जो भी कंट्री है वो वाला कंट्री सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं इंडिया सिलेक्ट करूँगा, आपका जो भी कंट्री आप सिलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ से आपको अपने टाइम जोन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से करेंसी आएगा, करेंसी पे क्लिक कर देना है। अगर आप चाहो तो यहाँ से यूएस डॉलर रख सकते हो या तो फिर आपको इंडियन रुपीज़ भी आप रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे इंडियन रुपीज़ को सिलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद यहाँ से आपको नीचे आना है और नीचे जो शो एडवांस लिखा है उस पर क्लिक कर लेना है, इसको एनेबल कर देना है। इसको एनेबल करने में यहाँ से आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको फिर से अपनी वेबसाइट का जो यूआरएल है वो आपने पेस्ट कर लेना है और यहाँ पर सेम वही करेंगे। इसको आप एच टी टी पी एस के बाद में जो स्लैश है उन सभी को आपको हटा के डब्ल्यू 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 डॉट लिख देना है, ओके। और पीछे वाला स्लैश भी हटा देना है, अगर पीछे है तो उसको हटाने के बाद नीचे आ जाइए और create universal analytics property only आपने सिलेक्ट कर लेना है, ओके। फिर नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर मिलता करेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए।
इसके बाद अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखिए कैटेगरी में आपको आना है और जो भी आपकी वेबसाइट की कैटेगरी है वो उस वाली कैटेगरी को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको साइज में आपको स्मॉल साइज सेलेक्ट करना, अगर आपकी खुद की ही पर्सनल वेबसाइट है तो स्मॉल साइज आप रखेंगे। स्मॉल साइज रखने के बाद यहाँ से नीचे आप एनालिटिक्स में जो भी चीज़ें आप देखना चाहते हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। आप अपने हिसाब से कुछ भी जो भी चाहिए उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे अपने हिसाब से सिलेक्ट करूँगा, आप ये नहीं कि आप मैं करो वही करोगे, आप अपने हिसाब से कुछ यहाँ पे जो भी आपको सही लगता है वो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। आप जिस चीज़ का भी आप ट्रैकिंग करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने हिसाब से। इसके बाद आपने नीचे क्रिएट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये वाली पेज मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ जो कंट्री है वहाँ पर कंट्री पे आना है, आपको अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है। मेरा यहाँ पे इंडिया है तो मैं यहाँ पे इंडिया को सिलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसके आपको बहुत सारे टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगा, चाहो तो इसे आप पढ़ सकते हो या तो फिर यहाँ पे जो बॉक्स है उस पर आपको क्लिक करके आपको आई एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों थोड़ी देर में आपको एक और पेज कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये वाली पेज इस तरीके से ओपन होगी तो यहाँ पर आपको सेव वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। ओके, तो यहाँ पर हम सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो वेब लिखा है वेब के ऊपर आपने क्लिक करना है, क्योंकि हम वेबसाइट के लिए इसको हम बना रहे हैं तो हम वेब के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे आप इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से ये वाली पेज आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले ये वेबसाइट यूआरएल मांगेगा, तो यहाँ पर एच टी टी पी एस रहने देना, या तो आपकी वेबसाइट का जो भी आता है एच टी टी पी है या पी एस जो भी है वो आप यहाँ पर रहने दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आना है और आपकी वेबसाइट का जो यूआरएल है वो यहाँ पर डालना है। तो वेबसाइट पर जाएंगे, यहाँ से अपनी वेबसाइट का यूआरएल को आपको कॉपी कर लेना है। यूआरएल कॉपी करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको अपनी साइट का यूआरएल पेस्ट कर लेना है। साइट का यूआरएल पेस्ट करने के बाद आगे की तरफ जो एच टी टी पी एस और स्लैश है उन सबको आपको हटा देना है। तो यहाँ से इसको आप हटाएंगे, हटाने के बाद यहाँ पर डब्ल्यू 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 डॉट लिख देना है और पीछे भी अगर स्लैश है तो उसको भी आप हटा देंगे। इसके बाद आपको स्ट्रीम नेम यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का नाम आप डाल दीजिए, जो भी आपका वेबसाइट का नाम रहेगा वो नाम आपने यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे नाम डालने के बाद आपको नीचे क्रिएट स्ट्रीम का बटन देखने को मिलेगा, तो क्रिएट स्ट्रीम वाले बटन पर आपने क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर एक और पेज ओपन हो गई जहाँ पर आपको ट्रैकिंग आईडी मिलेगा और कोड मिलेगा। अगर आप ट्रैकिंग आईडी डालना चाहते हो तो Blogger में आप ट्रैकिंग आईडी भी डाल सकते हो, या तो फिर जो कोड है उस वाले कोड को अपने थीम में भी आप पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखने मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ट्रैकिंग आईडी आपको ऊपर की तरफ मिल जाएगा, या तो फिर आपको ये जो कोड है इस वाले कोड को यहाँ से आपने कॉपी कर लेना है। ओके, तो इसको हम कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैं आपको Blogger और WordPress दोनों का बताऊंगा, दोनों में आपको किस तरीके से पेस्ट करना है। तो Blogger के लिए इसको आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपको अपने जो भी वेबसाइट है वहाँ पर आपने आ जाना है Blogger पे। Blogger पे आने के बाद यहाँ से आपको नीचे आ जाना है थीम में। थीम में आने के बाद यहाँ पर कस्टमाइज पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको नीचे आपको आ जाना है एडिट एच में। एडिट एच में आने के बाद यहाँ से जो हेड है वहाँ पे आपको एक आना है और एक एंटर मारना है और जो कॉपी किया उसको यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है। ये हो गया Blogger का। अब दोस्तों अगर आपकी साइट WordPress पे है तो यहाँ से हम बैक आएंगे। जैसे कि मेरी साइट WordPress पे है तो मैं WordPress पे आ जाऊँगा। यहाँ पे आने के बाद आपको प्लगइन्स में आना है और यहाँ से आपको ऐड न्यू पे क्लिक कर लेना है अगर आपके पास हेडर एंड फुटर नहीं है तो। तो यहाँ पे आइए, ऐड न्यू पे क्लिक कर लीजिए। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च ऑप्शन मिलेगा। सर्च के ऑप्शन पे आपको सर्च करना है इंसर्ट हेडर्स एंड फुटर्स। तो यहाँ पर आपको ये वाला प्लगइन देखिए मिल जाएगा। तो इसको यहाँ से आपको इंस्टॉल करके एक्टिव कर लेना है। एक्टिव करने के बाद आपको यहाँ से नीचे आ जाना है सेटिंग्स पे और यहाँ पर आपको इंसर्ट हेडर एंड फुटर्स पे जाना है। यहाँ से जो हेडर है वहाँ पे आना है, एंटर मारना है और यहाँ पर जो आपने कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना। ओके, इस तरह से पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ से नीचे आएंगे, सेव वाले बटन पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव वाले बटन पे आप क्लिक कर लोगे, इसके बाद अगर आप एनालिटिक्स पे जाओगे तो यहाँ पर देखिए हमारा ये हो चुका है। तो यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ जो यहाँ पे हम जाएंगे होम के बटन पे। होम के बटन पे जैसे आप आ जाओगे तो यहाँ पर मैं आपको इंटरफेस दिखा देता हूँ कि कुछ आपको जो जो बाउंस रेट का जो इंटरफेस दिख रहा था वो एकदम परफेक्टली यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस तरीके से आपकी पूरी इंटरफेस यही तरीके से आपकी आ जाएगी, ठीक है। सेशन ड्यूरेशन है, बाउंस रेट है, यूजर है और सेशन है, कुछ इस तरीके का पूरा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये जो डेटा है उसको आने में थोड़ा टाइम लगेगा, हो सकता है एक से दो घंटे का टाइम लगेगा, उसके बाद आपका डेटा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो परफेक्टली यहाँ पर आपका जो Google Analytics है वो आपकी वेबसाइट के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी video पसंद आएगी। video अगर पसंद है तो लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए।